अब कुछ खबरें जिलों से। जांजगीर चांपा के बमनीरी क्षेत्र के ग्राम लुखर्री स्थित पचरिहा तालाब के गहरीकरण कार्य के दौरान प्राचीन मूर्ति मिली है। इस मूर्ति को ग्रामीणों ने गाँव के महाकालेश्वरी मंदिर में सुरक्षित रखा है। ग्रामीणों ने बताया कि तालाब में प्राचीन मूर्ति मिलने की जानकारी पुरातत्व विभाग को दे दी गई है। मनरेगा के तहत गहरीकरण कार्य के दौरान तालाब में प्राचीन मूर्तियाँ लगातार मिल रही है, जिन्हें संरक्षित किए जाने की जरूरत है। नारायणपुर जिले के बेनूर और भटपाल के बीच कोंडागांव जा रही एक यात्री बस अनियंत्रित होकर पलट जाने से लगभग 20 यात्री घायल हो गए हैं। घायलों में कुछ बच्चे और महिलाएँ भी शामिल हैं। गंभीर रूप से घायल कुछ यात्रियों के इलाज के लिए बेनूर के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में भर्ती कराया गया है। सक्ती जिले के डभरा के युवा समिति सुमित चंद्रम भारतीय नौसेना में लेफ्टिनेंट बन गए हैं। सुमित इस पद पर पहुँचने वाले क्षेत्र के पहले युवा हैं। भारतीय नौसेना अकादमी केरल के आयोजित दीक्षांत समारोह में उन्हें chief of the naval staff reeling trophy प्रदान की गई और पुणे में पोस्टिंग दी गई है। दीक्षांत समारोह में air chief marshal Vivek Ram Chaudhari ने उन्हें नियुक्ति पत्र दिया। सरगुजा पुलिस ने एक टीवी शो में आठ लाख से अधिक की इनाम राशि दिलाने का झांसा देकर ठगी करने के मामले में एक नाबालिग सहित दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है। सीतापुर थाना क्षेत्र के ग्राम सोनतराई आमापारा निवासी एक व्यक्ति ने थाने में ठगी की शिकायत दर्ज कराई थी कि आरोपियों से द्वारा उसे तीन लाख रुपए की ठगी कर ली गई है। जाँच के बाद पुलिस ने आरोपियों को गिरफ्तार कर उनके पास से पाँच मोबाइल, दो एटीएम कार्ड, पैन कार्ड सहित दस हजार रुपए नकद जब्त किए हैं। भीषण गर्मी से लोगों को राहत पहुँचाने के लिए भूतपूर्व सैनिकों द्वारा भिलाई में शरबत वितरण कार्यक्रम का आयोजन किया गया। Chhattisgarh army public welfare foundation की स्थापना दिवस पर पावर हाउस चौक पर यह कार्यक्रम आयोजित किया गया। कार्यक्रम में भूतपूर्व सैनिकों ने परिजनों के भी सहयोग प्रदान किया। इस मौके पर भूतपूर्व सैनिकों ने लोगों से वाहन चलाते समय यातायात नियमों का पालन करने के साथ ही गर्मी से खुद को बचाने की भी अपील की है।